नमस्कार दोस्तों, क्या हाल चाल भाई सबके? बेहतर? चलिए बेहतर ही रहने चाहिए हमेशा, हमेशा की तरह ऐसे ही आ, खुश रहिएगा। एग्जाम का टाइम आ चुका है, तो एक तो सबसे बड़ी बात यह है बेटा कि खुश रहना, बिल्कुल टेंशन लेके पेपर दोगे तो भी कोई फ़ायदा तो होना नहीं, नुकसान ही होगा। खुशी खुशी जाओगे ऐसा तो रहेगा कि लोग दूसरे जल जाएंगे, यार देखो पता कितना बंदा खुश है। तो इस चीज़ को लेके तो आज का एक नया टॉपिक शुरू करेंगे, और जो टॉपिक आज का होगा वो होगा पॉपुलर एब्रीविएशंस इन टीचिंग या इन एजुकेशन। मतलब कुछ ऐसी जैसे NCTE है, NCERT है, SCERT है, ऐसी कुछ शॉर्ट फॉर्म्स होती हैं जिसे एब्रीविएशंस आप बोल देते हैं। तो ये हमारे एग्जाम में पहले भी आई हैं, और बेसिकली अगर देखो तो UPTET में, बिहार टेट में, झारखंड टेट में, CTET में इसका ज़्यादा इतना रोल रहा नहीं, कुछ एग्जाम में आया जैसे गणित का फुल फॉर्म पूछ लिया गया था एक बार। तो इसी तरह ना आज हम लेके चलेंगे शॉर्ट फॉर्म में। तो स्वागत है आपका Adhyayan Mantra के यूट्यूब चैनल पर, मेरा नाम रोहित। तो शुरू करते हैं आज के चैप्टर जिसका नाम क्या होगा, पॉपुलर एब्रीविएशंस इन एजुकेशन। तो बेटा ये मोस्ट इंपॉर्टेंट मैंने नीचे नहीं किया है UPTET के लिए, CTET के लिए, DSSSB का तो एग्जाम हो चुका है, तो एक दो होंगे तो उसमें काम आ जाए तो बढ़िया है। और उसके बाद क्या होगा, KVS। तो इसकी शुरुआत करते टाइम ये जो होगा पूरा कुछ फॉर्म होंगी जो मैं आपको अभी यहाँ पे डिस्कस कर देंगे, ताकि डिस्कशन में आप बस ध्यान से सुन लीजिएगा, जरूरत ज़्यादा याद करने की नहीं है। और जो बच्चे बच जाएगी इससे कुछ एडिशनल्स कुछ एक्स्ट्रा होंगी, जो एक्स्ट्रा होंगी पेपर दीजिएगा एक बार। तो जो एडिशनल एक्स्ट्रा होगा वो क्या होगा, इस तरह आपको पीडीएफ लिंक मिलेगा इसका पूरा का पूरा आपके होम में। इसको दो तीन तरीके से कि एनसीएफ जो नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क है उसमें शॉर्ट फॉर्म्स कहाँ कहाँ पे आई है, तो सारा अवेलेबल होगा आपको पीडीएफ के लिंक के साथ। तो शुरू कर लेते हैं आज के लिए। चलेगा पहली पहले जो आएगा देखिएगा ये शॉर्ट फॉर्म, वैसे तो आप इसे पूरे नाम से बहुत अच्छे से जानते हैं, LWB, जिसका नाम क्या है, लर्निंग विदाउट बर्डन, शिक्षा बिना बोझ। प्रोफेसर यशपाल कमेटी में आपने इसका जिक्र बहुत बार सुना होगा। तो बेटा याद रखना LWB, तो LWB का मतलब क्या होगा, लर्निंग विदाउट बर्डन। आगे आते हैं नेक्स्ट की तरफ, क्या है NP। NP के बारे में वैसे तो NP 1968 भी रहेगा, लेकिन हमारे दिमाग में ज्यादातर टाइम पे जो याद रहती है और जिससे सबसे ज्यादा क्वेश्चंस बनते हैं वो है नेशनल पॉलिसी ऑफ एजुकेशन। तो NP का फुल फॉर्म क्या होगा, नेशनल पॉलिसी ऑन एजुकेशन। देखिएगा NCERT, जिसकी किताबें आप पढ़ते हो, जिसकी किताबों के बेस पे आपने CTET UPTET के लिए जाते हैं कि आप ईवीएस के लिए थर्ड फोर्थ फिफ्थ की पढ़ लेते हैं, फिर एसएसटी के लिए साइंस के लिए सिक्स सेवन एट का पढ़ लेते हैं, वही। तो इसी तरह ये NCERT जो है, इस NCERT का जो है वो फुल फॉर्म क्या है बेटा, वो है national council of educational research and training, national council of educational research and training. आगे बढ़ते हैं किसके पास, NEP। देखो आप ना बहुत जगह एक तो पढ़ेंगे NP और एक कहां पढ़ेंगे NEP, तो दोनों में ध्यान रखिएगा। NP अगर होगा तो क्या होगा, national policy of education on education, और अगर NEP होगा तो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी। तो थोड़ा सा बस याद रखिएगा दोनों में थोड़ा बहुत। आगे जिस बारे में सबसे ज्यादा हम जिक्र करते हैं that is NCF। तो NCF का फुल फॉर्म आप लोग जानते ही हैं, that is national curriculum framework, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या कार्यक्रम। और जिसकी सबसे ज्यादा जो आज अगर हमारी बुक्स जो NCERT की बुक्स हैं वो किस करिकुलम पे बेस है, तो सीधी बात है वो किस पे है, NCF। अच्छा कहीं कहीं NCF के बारे में ये भी बात आ जाती है कि NCF ना सिंगल लैंग्वेज में है, डबल में है, बाइलिंगुअल में, मल्टीलिंगुअल, तो बेटा ये मल्टीलिंगुअल में आता है, तो ध्यान रखिएगा इसको। आगे आ जाता है पीओए। पीओए ना इन्होंने जब एनसीएफ बनाया था तो इसमें पीओए को बड़ा जिक्र किया गया था, तो इसलिए इसका जो फॉर्म है याद रखिएगा, क्या फुल फॉर्म इसका होगा, प्रोग्राम ऑफ एक्शन। तो प्रोग्राम ऑफ एक्शन या पीओए आएगा तो दोनों के ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं किसके पास, यूईई। यूईई का मतलब क्या होगा, यूनिवर्सली इन एलिमेंट्री एजुकेशन। क्या होगा, यूनिवर्सल एलिमेंट्री एजुकेशन। तो याद रखिए यूईई का फुल फॉर्म होगा ये। आगे आते हैं पीआरआई। पीआरआई ना पंचायती राज के लिए जब आया था अपनी बारहवीं अनुसूची में, अगर आप देखेंगे भी ग्यारहवीं में तो उसमें आपको पता भी चल जाएगा कि पीआरआई, तो पीआरआई का फुल फॉर्म क्या होगा, पंचायती राज इंस्टीट्यूशन। आगे बेटा ये ना एमआईएल, एमआईएल का जो सबसे ज्यादा क्वेश्चन अगर किसी के साथ जिक्र आया तो इंग्लिश पेडागोजी के साथ आता है, उसमें इन्होंने ये पूछ ही लेते हैं कि व्हाट इज एमआईएल, तो एमआईएल का आएगा मॉडर्न इंडियन लैंग्वेज। और इसका सबसे ज्यादा जिक्र आता है जब आप ना थ्री लैंग्वेज कोठारी कमीशन के साथ थ्री लैंग्वेज फॉर्मूला पढ़ते हैं तो शॉर्ट फॉर्म में आ जाता है ये वाला कि एमआईएल का फुल फॉर्म क्या होगा। तो एमआईएल का फुल फॉर्म क्या होगा, मॉडर्न इंडियन लैंग्वेज। आगे बढ़ते हैं, तो आज कितनी है टोटल इंडियन लैंग्वेज, टोटल कितनी है, बाईस भाषाएं हैं उसके साथ। आगे चलते हैं किसके साथ बेटा, आईसीटी। आईसीटी का जिक्र अगर आप देखेंगे तो आईसीटी का सबसे ज्यादा जिक्र ना आपके पेडागोजिकल पार्ट में जब पूछते हैं कि आज इंडिया का जो टीचिंग एड्स है, ब्लैक बोर्ड है या जो एजुकेशन है उसे किससे आप रिलेट कर देना चाहिए, तो इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। तो आईसीटी का फुल फॉर्म क्या होगा, इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ। आगे की तरफ बढ़ेंगे तो बच्चों को ना को करिकुलर एक्टिविटीज के साथ ही कुछ इसमें ना कुछ एड्स, कुछ स्पोर्ट्स नहीं तो नहीं, कुछ कार्यक्रम प्रोग्राम जोड़े गए थे। उसमें दो थे बेटा, एक एनएसएस था और एक क्या था, एनसीसी। तो एनएसएस का और एनसीसी का फुल फॉर्म हमेशा याद रखिएगा। एनएसएस का फुल फॉर्म क्या होगा, नेशनल सर्विस स्कीम, और एनसीसी क्या होगा, नेशनल कैडेट क्रॉप। तो याद रखिएगा नेशनल सर्विस स्कीम किसका होगा, एनएसएस का, और एनसीसी क्या होगा, नेशनल कैडेट क्रॉप्स। आगे बढ़ते हैं किसके पास, एसयूपीडब्ल्यू। एसयूपीडब्ल्यू इतना तो ज्यादा जिक्र नहीं आया है इसका, लेकिन फिर भी थोड़ा सा ना एनसीएफ में दो तीन जगह पे आया हुआ है, तो इसलिए मैंने इसको इसमें प्रोसेस कर दिया। एसयूपी का फुल फॉर्म क्या होगा, एसयूपीडब्ल्यू का फुल फॉर्म होगा but socially useful and productive work. याद रखिएगा कि सोशली यूजफुल एंड प्रोडक्टिव, ऐसा काम जो यूजफुल भी हो और प्रोडक्टिव भी हो, जो आगे जाके बढ़ पाए। एक आएगा बेटा ये वाला, इसको थोड़ा सा इंपॉर्टेंट डाल लीजिएगा कि इसका E C C E, E C C E, तो इसका क्या होगा, early childhood care and education. क्या कहें बोलेंगे इसको, early childhood care and education. आगे बढ़ जाते हैं क्या, M L L. M L L का मतलब क्या होगा, मिनिमम लेवल ऑफ लर्निंग, कि कितने लेवल तक का लर्निंग। वैसे तो इसका मिनिमम लेवल तो खैर लर्निंग का क्या बताया जाएगा, लेकिन फिर भी थोड़ा सा याद रखिएगा एम एल एल, तो क्या होगा, मिनिमम लेवल ऑफ लर्निंग। आगे बेटा बढ़ते हैं एन ओ एस। अभी ना आज को देखा होगा, अभी DSSSB के जो एन ओ I S के भी जिक्र हुआ था, तो उसी तरह क्या है एन ओ एस, तो ये क्या होगा, नेशनल ओपन स्कूल। इसको याद रखिएगा। एनओएस का फुल फॉर्म क्या होगा, national open school. DPEP, DPEP के टेक्स्ट के साथ आपने बहुत बार पढ़ा होगा, ये क्वेश्चंस बड़े प्राइमरी के क्वेश्चंस में भी कई बार DSSSB ने पूछा, और एक बार ना आर टेट वालों ने पूछ रहा था, रीट वालों ने उसके बाद कि डीपीईपी का फुल फॉर्म क्या होगा। तो बेटा ये ना वेरी इंपॉर्टेंट में डाल के चलिएगा, जिसका मतलब district primary education programme, district primary education programme. चलिए आगे बढ़ते हैं। एनजीओ, एनजीओ के बारे में आप सब लोग जानते हैं, फिर भी फुल फॉर्म में ABBREVIATION को कंप्लीट कर देते हैं क्या, नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस। आगे बढ़ेंगे किसके साथ, ईटी। जैसे आईसीटी था ऐसे क्या है ईटी। तो ईटी का मतलब आप जब अपना सीडीपी पढ़ते हैं तो उसमें वो पढ़ाया जाता है चैप्टर एजुकेशन टेक्नोलॉजी, तो ईटी का यहाँ पे फुल फॉर्म क्या होगा, एजुकेशनल टेक्नोलॉजी। आगे बढ़ेंगे किसके पास, सीआरसी। तो सीआरसी देखिए convention of the right of the child, ये वाला कभी पूछा नहीं जाएगा, लेकिन एनसीएफ में आया था तो मैंने इसको जिक्र में कर दिया। ये थोड़ा सा याद रखिए बेटा, डब्ल्यूईटी। डब्ल्यूईटी जो है वो किसके साथ चला जाता है, वोकेशनल एजुकेशन एंड ट्रेनिंग के साथ। किसके साथ जाएगा, वोकेशनल एजुकेशन एंड ट्रेनिंग। आगे बढ़ते हैं किसके साथ, SCERT, SCERT state council of educational, आ जाओ सर सॉरी। आगे बढ़ते हैं किसके साथ, एससीईआरटी, सॉरी वही को सर थे तो माफी चाहूँ आपसे लोग से। एससीईआरटी का बेटा जो फुल फॉर्म होगा वो क्या होगा, state council of educational research and training. जैसे कौन सा था एनसीईआरटी, वैसे अब क्या जा रहा है एससीईआरटी। तो जहां नेशनल था वहां पे किसके साथ चेंज हो गए हम, स्टेट के साथ। बाकी state council of educational research and training. आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट पेज की तरफ, जिसपे फुल फॉर्म क्या होगा, डाइट। आज भी ना अगर आप जिस बच्चे ने डाइट किया उसके अलावा किससे पूछते हैं डाइट की फॉर्म, तो बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो डाइट का फुल फॉर्म बता पाते हैं, तो याद रखिएगा। इसका मतलब क्या होगा, district institute of education and training. एक एनसीईआरटी था, एक एससीईआरटी था, एक क्या हो जाएगा डीआरटी, तो ये थोड़ा सा याद रखिए। आगे चलते हैं किसके पास, सीटीई। सीटीई जो है हमारा वो क्या कहलाएगा, कॉलेज ऑफ टीचर्स एजुकेशन या टीचर एजुकेशन। एसएसए, एसएसए तो बड़ा फेमस रहा था 2000 में जब आया तो सर्व शिक्षा अभियान। एसएसए का फुल फॉर्म आपको वैसे भी याद होगा। आगे बढ़ते हैं बेटा एनसीएफएसई। बेटा इसमें एसई जो है, एनसीएफ का मतलब तो नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क रहेगा, लेकिन एसई जो जोड़ दिया था उसके साथ क्या जुड़ा था, और स्कूल एजुकेशन। आगे बढ़ते हैं किसके साथ, एनएफजी। एनएफजी कई बार पूछा भी गया है, जैसे बिहार टेट ने तो पहले कई तीन बार पूछा था लगातार एनएफजी। तो एनएफजी का मतलब है नेशनल फोकस ग्रुप। आगे बढ़ेंगे किसके साथ, एनसीटी। एनसीटी के बारे में आप जानते हैं, national commission of teachers, national commission of teacher. इसी के साथ साथ आपने ना एक एनसीटीई और आएगा जो हमारे आगे भी लिखा है एनसीटीई। एनसीटी क्या है, national council of teacher education. बेटा कहीं कहीं जगह ना आप इसे national council of technical education भी देखेंगे, लेकिन याद रखिएगा अकॉर्डिंग टू एनसीएफ और उसमें जब भी आपके टीचिंग एग्जाम में एनसीटी आए तो उसका जो जवाब होगा वो क्या, national council for teacher education. आप ईवीईसी आपने पहले भी देखा था, दोबारा देख लीजिएगा, विलेज एजुकेशन कमेटी जो होगा ये। आगे क्या आता है, एसडीएमसी। एसडीएमसी ये आपका एमसीडी वाला, ये मत जाइएगा इसमें। इसका एसडीएमसी क्या होगा, school development and monitoring committee, school development and monitoring committee. बेटा आईसी ए आई सी टी ई, ये तो सबसे मतलब आप जब देखते हैं कोई भी कॉलेज है, यूनिवर्सिटी है, एफिलिएटेड होता है कैसे कैसे, तो उसमें बड़ा काम आता है उसके साथ। तो इसके आई ए आई सी टी का फुल फॉर्म क्या होगा? All India Council of Technical Education. बस याद रखना, यहाँ टी वाले में क्या था? टीचर, और यहाँ पे क्या है? टेक्निकल। आगे क्या जाएगा? यूजीसी। यूजीसी के आप जानते हैं, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, ठीक है, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग। आगे इंग्लिश पेडागोजी के लिए एक मेन आता है, क्या है? ईसीएल, जिसका नाम क्या होगा? English as a second language. ESL का क्या होगा? इंग्लिश एज अ सेकंड। एक क्या था? एमआईएल, उसका मतलब क्या था? Modern Indian language. लास्ट हमारे पास कौन आता है? जीपीए। जीपीए अगर पूछा जाए तो क्या कहलाए? ग्रेड पॉइंट एवरेज। इसके बाद अगर आप आगे बढ़ेंगे तो आगे बढ़ने के लिए आपको कुछ और बचे होंगे, वो आपको पीडीएफ के लिंक में अवेलेबल होगा। तो थैंक यू सो मच बच्चा पार्टी, ऑल द बेस्ट मेरी तरफ से, और बस अच्छे से स्कोर करिएगा बिना टेंशन लिए। धीरे धीरे हम जितनी भी हमसे कोशिश हो पाएगी आपके लिए यूट्यूब पे आने के लिए, हम आपको चैनल पे वो वीडियो अवेलेबल कराते रहेंगे। Thank you so much for subscribing and comment किया आपने, अच्छे लगे हैं। Thank you so much, wish you all the best, bye, take care.